अब देखिए, how do you, how do you type a website on the internet. Internet पे आप वेबसाइट को टाइप कैसे करेंगे, ठीक है, उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हमारा क्या है, आप जब भी कभी कि इंटरनेट में ओवर इंटरनेट कोई वेबसाइट टाइप करते हैं तो वेबसाइट लिखने से पहले क्या, कोई कोई लिखता है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जो ही डब्ल्यू डब्ल्यू लिखता है तो S T T P slash slash
जी सर। जी।
आ जाता है, ठीक है।
जी सर।
S T T P, S T T P हाँ कॉलन स्लैश स्लैश आ जाता है, ऐसे आ जाता है।
slash slash. जी sir.
H T T P colon slash slash W W W dot, अब यहाँ पे क्या है, कंपनी का नाम,
एच टी टी का फुल फॉर्म क्या है?
कंपनी का नाम,
कंपनी नेम
कंपनी नेम डॉट, उसके बाद क्या आता है, डोमेन नेम,
डोमेन नेम जी सर।
डोमेन नेम, ठीक है, एच टी टी पी, ठीक है, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol, ठीक है, लिखा देते हैं, ठीक है।
इसका सर एक फुल फॉर्म लिखा दीजिए।
एच टी टी पी का H T T P, H T T P का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol,
वो प्रोटोकॉल जो मतलब इसके
hyper text transfer protocol,
W W dot sir इधर
hyper text transfer protocol ये किसका है?
और डब्ल्यू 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 डब्ल्यू
हाँ, S T T, S T T P का है फुल फॉर्म, लिखा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा वो डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू
W W W, W W W, W W का फुल फॉर्म है world wide web, world wide web.
Wide
World wide web एक क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है। वर्ल्ड वाइड वेब एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करता है, पूरी दुनिया के इंटरनेट को
कनेक्शन करता है।
सर्विस प्रोवाइड करता है,
आप इधर आ जाइए ना।
ठीक है।
मुंडी आ रही
वो क्या है सर?
कहाँ पे जी?
N T
Transfer, T R A N S F E R, protocol, P R O T O C O L,
ये
तो कीजिए तो
world wide web,
hyper text है
हाइपर T x है ना?
hyper text, T X T E X T,
x
text.
मुंडी आ रहा है।
हम्म।
सर इनका मुंडी आ रहा है सर।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम
कटिए ना ऐसे दिखा रहा है।
मदा सर।
डोंट स्पीक यार। अब देखिए वर्ल्ड वाइड वेब, अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले एच टी टी पी का फुल फॉर्म हमने बता दिया, डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म बताया। अब देखिए कंपनी नेम, कोई भी नाम होता है, कोई भी नाम जो कंपनी का होता है वो अपना नाम देता है, ठीक है, कोई भी कंपनी नेम। उसके बाद क्या है, डोमेन नेम। हम लोग डोमेन नेम थोड़ा सा जान लेते हैं, डोमेन नेम क्या होता है,
जी सर जिस दिन जीमेल पढ़ा थे उस दिन बताए थे।
डोमेन नेम क्या होता है।
अब जाए।
हर दिन का पढ़ाने का अंदाज अलग होता है, स्टाइल अलग होता है, ठीक है, तो हर दिन थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा आपको, मिलता ही है डिफरेंट, वही चीज़ है, वही कंटेंट है, थोड़ा डिफरेंट मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे डोमेन नेम क्या होता है, do domain name, domain name में सबसे पहले आपका क्या आ जाता है, डॉट कॉम, डॉट कॉम, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाता है, डॉट नेट, डॉट नेट। उसके बाद क्या आ जाता है, dot O R G,
और
ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। उसके बाद dot G O V, gov dot in, comma, ठीक है। उसके बाद डॉट ईडू आता है, ईडू, डॉट, डॉट ईडू, ठीक है। उसके बाद क्या है, dot co dot in, comma. उसके बाद क्या है, E T C, E T C, dot com, dot net, dot O R G, dot gov dot in, edu, dot edu, dot co dot in, E T C. ये सारा डोमेन नेम है। ज्यादातर आपको डॉट कॉम मिलेगा, ये कमर्शियल है, ठीक है, और डॉट नेट भी मिलेगा अक्सर, ठीक है, मिलता है, बताएँगे आपको।
कहाँ मिलता है?
उसके बाद ओ आर जी भी मिलेगा, लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ये गवर्नमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट जितना भी वेबसाइट क्रिएट करता है वो अपना डोमेन नेम ये देता है gov dot gov dot in. उसके बाद एडू, एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी मतलब, अ, वेबसाइट्स क्रिएट होते हैं, डेवलप होता है, ये आपका डॉट ईडू आता है। तो डॉट को डॉट इन भी आता है, ई टी सी। ये सारा डोमेन नेम है। ये डोमेन हमको परचेज करना होता है, ठीक है। जब हमको, जब हम वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो हमको ये डोमेन क्रिए-, परचेज करना होता है, तो वो चीज़ बाद में हम बता देंगे आपको, ठीक है। तो एग्जाम्पल ऑफ वेबसाइट्स लिख लेते हैं हम लोग, थोड़ा सा कितना समय हो गया, पाँच मिनट के लिए हम लोग लिख लेते हैं, जल्दी कर लें,
नौ इकतालीस।
हम्म, ठीक है, मिटा दिया जाए इसको। Example of website, example of websites, ठीक है। सबसे पहले क्या है, college websites.
College.
College websites, college websites में क्या होता है कि S T T P, H T T P, S T T P colon slash slash W W W dot, अब यहाँ पे कंपनी का नाम या एजुकेशन सेक्टर का नाम, जैसे आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी है तो D U, D U dot A C dot in, ये कॉलेज से रिलेटेड होगा, यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज का ये इस तरह से होगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, मान के चलिए इग्नू का ले लीजिए, मानू का ले लीजिए, ये यूनिवर्सिटीज है, ठीक है। तो H T T P slash slash W W W dot MANUU, MANUU dot A C dot in, ठीक है। दू-, तीसरा है आपका S T T P slash slash W W dot, उसके बाद क्या इग्नू, dot A C dot in,
AC AC
हाँ dot A C dot in, IGNOU, ठीक है। Indira Gandhi National Open University, Indira Gandhi National Open University, W W dot W W sorry S T T P slash S T S T T P colon slash slash W W W dot MANUU A C dot in, MANUU Maulana Azad National University, Urdu university होना चाहिए, U dot A C dot in, D U Delhi University. इस तरह से हम लोग कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ के वेबसाइट को, वेबसाइट का, वेबसाइट का क्या होता है, ये एड्रेस होता है।
वो सर एसी एसी सब में कंपलसरी।
हाँ हाँ हाँ, जितना आपको एजुकेशन ये कहने कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ का वेबसाइट मिलेगा आपको, ये उसका domain name A C dot in होगा। ये आपको याद रखना है। आज का क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you.
Video on कर देखा मैं।